आप देख रहे हैं Young Bites, मैं हूं आपके साथ पूजा ठाकुर और आज मैं योग के इस प्रोग्राम में बात करने जा रही हूं फैटी लीवर की। फैटी लीवर के क्या-क्या सिम्टम्स रहते हैं और ये अगर बढ़ जाए तो किस तरह का रुख ले लेते हैं, इसी सब चर्चा पे हम बात करने जाएंगे योग गुरु से और इनसे जानेंगे कि आखिर फैटी लीवर होता कैसे और उसके क्या सिम्टम्स रहते हैं और योगा से हम इसे किस तरह से ख़त्म कर सकते हैं। सबसे पहले आपका बहुत बहुत स्वागत है।
जी जी जी।
कई सारे विषयों पे हमने अभी तक बात कर ली है और ये जो फैटी लीवर की बात करी ये सबसे बड़ा विषय है क्योंकि इसकी चपेट में आजकल के युवा आ रहे हैं, लाइफस्टाइल चेंज हो चुका है, सब कुछ चेंज हो चुका है।
जी जी जी।
तो क्या कहेंगे इसको, किस तरह से ये बनता है?
सबसे पहले आ, हमारे विचार जो हैं वो आजकल बन गए हैं कि यार खाओ पियो मर जाना है। खाने के लिए नहीं जीना है, जीने के लिए थोड़ा खाना चाहिए। परंतु हम कहते हैं कि खाओ पियो, तो उससे क्या हुआ कि जब हम खाओ पियो, जब हमारी ये मानसिकता ये बन जाती है कि कुछ भी खा लीजिए, कुछ भी पा लीजिए। आपने ये आज से हमारी दादी चाची ताइयाँ जो थी वो क्या कहती थी, अरे अरे बेटा तुझे मत खाना, तेरी प्रकृति ठीक नहीं है। तो इसका मतलब है कि जो हमारे पूर्वज थे वो बहुत ज्ञान रखते थे। वो कहते थे कि बच्चे को इसको क्या देना चाहिए, इसको क्या देना, इसको दधी लेना चाहिए, इसको दूध लेना चाहिए, दूध में इसको इलायची डाल के दे दो चाहे बिना इलायची के दे दिया जाए। मतलब कि शरीर का उनको ज्ञान होता था। तो हम लोगों को शरीर के बारे में ज्ञान नहीं है, ना ही उसके पर हम ध्यान देते हैं। सबसे पहले कि जिनका लीवर फैटी हो जाए, एक तो जो कुछ स्मोकिंग वगैरह ज़्यादा करते हैं उनको भी ये प्रॉब्लम आती है, क्योंकि हमारा जब लीवर ड्राई होता है, ड्राई से फिर कई बीमारियां होती हैं, एक बात। दूसरी बात कि जब हम कुछ ज़्यादा आयल लेते हैं, आज जम्मू कश्मीर, हिमाचल, पंजाब और दिल्ली, जहाँ पर जब तक सब्जी के ऊपर तेल तैरता हुआ ना दिखे तो तब तक हम सोचते हैं कि यार ये तो किसी मेहमान के आगे भी रखेंगे तो बेइज्जती हो जाएगी, मतलब हम शोभा में मरते जा रहे हैं। परंतु शास्त्र में कहा तेलम मर्दती शरीरम नति बक्षिता, नति बक्षिता तेलम मर्दती शरीरम, तेल को शरीर पर मलो तो लाभ बहुत हो जाएगा, भक्षण करने पर लाभ नहीं होता। गाय का घी शुद्ध घी लेना चाहिए, लिवर फैटी भी हो जाए, आपको कोलेस्ट्रॉल, यूरिक एसिड, थायराइड जैसी बीमारी होने पर डॉक्टर कहते हैं कि घी तेल को बंद कर दो। मैं कहता हूँ शुद्ध गाय का, देसी गाय का घी आप ले सकते हैं। दूसरी बात कि अगर हो ही गया, कैसे हो गया? क्योंकि हम जो जो आजकल जो आधुनिक पदार्थ बने हैं, जो चाइनीज फूड हैं, वो हम बहुत ज़्यादा लेते हैं, कच्चा मैदा खा लेते हैं, लिवर हमारा काम नहीं करता। हाँ, इसका एक बहुत अच्छा इलाज ये भी है, ये वो होता है ना चावल, चावलों की कई प्रकरण हैं, चावलों के कई रंग हैं। एक लाल चावल आते हैं, लाल चावल को पीस कर उसका आटा बनाकर, चूर्ण बनाकर एक चम्मच, एक चम्मच अगर आप लाल चावल लेके चम्मच उसका आटा मुंह में डाल के चबा चबा के मुंह के अंदर जो लाल होती है ना, उसी के साथ चबाते रहो, चबाते रहो, चबाते रहो, वह आपको बहुत लाभ देता है जाकर लिवर को। बहुत लिवर खराब भी हो जाए, फैटी तो दूर की बात, खराब भी हो जाए ना, उसे भी बहुत लाभ होता है।
तो उससे किस तरह से फ़ायदा मिलता है, उसमें क्या कुछ होता है?
बस जैसे हमारा प्राकृतिक है ना, जो शरीर, हमारा शरीर मिट्टी का बना है तो इसका इलाज मिट्टी में ही बना हुआ है। तो प्राकृतिक तरीके से बता रहा हूँ और एक सरल तरीका और बता रहा हूँ कि आप गर्म पानी पीजिए, एक बात। चाय को बंद कर दीजिए, चाय से बहुत बीमारी होती है, लिवर फैटी वालों के लिए चाय तो जहर की तरह काम करता है। चाय को त्याग कर दीजिए, गर्म पानी पी लीजिए, रोज़ एक गिलास गर्म पानी सिप सिप करके पीजिए, सैर करो और योग करो, थोड़ा सा कपालभाति करो, प्राणायाम करें और भस्त्रिका करें। भस्त्रिका जैसे बीस बार इधर करो, बीस बार इधर, ये भस्त्रिका है। ये लिवर फैटी वालों के लिए बहुत अच्छा है। और घी का जो देसी गाय के घी को छोड़ के अन्य गाय के घी को या भैंस के घी या अन्य जो भी घी है, इनका बंद कर दें और रिफाइंड जैसे पदार्थ तो बंद कर दें। अगर हो सके तो आपको बिल्कुल उबला हुआ ही माल लेना चाहिए। ये प्राकृतिक का ही भी एक नियम है कि आप जितना उबला हुआ माल लोगे इतना लाभदायक होगा। और आ, तली हुई चीज़ें नहीं लेनी चाहिए। जैसे हमारे शरीर में अगर हम एक सिंपल दूध भी लेते हैं तो कम से कम पौने दो घंटे लगते हैं दूध को पचने में। दही ढाई घंटे के अंदर पचता है। सिंपल दाल चावल फुल्का बिना घी बिना तेल के उबला हुआ माल भी अगर हम लें तो ये साढ़े तीन घंटे में पच जाता है। अगर उसके बीच में हम पकवान लेते हैं तो साढ़े पाँच घंटे लगते हैं उसे पचने में। अगर हम उसमें मांस ले लेते हैं तो बहत्तर घंटे लगते हैं इसे पचने में। बहत्तर घंटे के बाद शरीर जाकर अपनी जगह पर आता है। तो इसलिए नई गाड़ी को जब हम खरीदें तो अगर पाँच की कैपेसिटी है तो आठ बिठा दो तो ले तो जाएगी, परंतु कहीं तो कहीं नुकसान हो रहा है। तो इसी तरह से हमारे शरीर के लिए ये आहार जो बने हैं, शुद्ध आहार लीजिए, बिना तेल के लीजिए, सदा लीजिए। और अगर नहीं तो जब तक कोलेस्ट्रॉल मतलब कि कम से कम एक महीने के लिए आप शुद्ध शाकाहारी बन के उबला हुआ पदार्थों को लें, कपालभाति करें, भस्त्रिका करें और प्राणायाम करें। लंबी श्वास लें, कुछ रोकें, दूसरी तरफ छोड़ें, खुले में करें, एकांत में बैठकर करें। एक बात और कपालभाति, कुछ लोग कहते हैं हम दो घंटा कपालभाति कर लेते हैं, ढाई घंटा करते हैं। आप कितनी कर सकते हैं मैं नहीं कह सकता, आप अच्छा कितना कर रहे हैं वो लाभदायक हो रहा है। आप जब कपालभाति कर रहे हैं तो ध्यान भी आपका कमर सीधी, आंखें बंद और कपालभाति सौ बार करें, फिर थोड़ा विश्राम लें, मौन हो जाएं, पुनः सौ बार करें, छोड़ें। कम से कम आप तीन सौ बार कर सकते हैं। तो पूजा जी बहुत जल्दी ठीक हो जाएंगे।
जी, तो और इसके अलावा खाने में जिस तरह से हमने बताया कि तली हुई चीज़ें नहीं खानी चाहिए, अगर हम अपनी डेली रूटीन में इस योगा को लाते हैं, इस आसनों को करते हैं, तो क्या कभी कभार अगर किसी को कुछ खाना हो अपना पसंदीदा,
जब मैंने बोला ना कम से कम एक महीने के लिए त्याग कर दें। एक महीने के लिए आप तेल को तला बला घी मट्ठा से बंद कर दें, उबला हुआ माल सब्जी लें, उबली हुई दाल ले लें, चावल ले लें, परंतु घी ना इत्यादि का सेवन ना करें। अगर करें तो देसी गाय का, वो तो मिलना संभव है, और हो सकता है कि ना भी मिले, मिल भी जाए, नहीं वो तो आपके ऊपर है, वो खोज है।
क्योंकि आजकल की ऐसी जनरेशन है जो इतनी इतना परहेज तो कर नहीं सकती, लेकिन हाँ अगर उन्हें हम बताएंगे कि फिजिकल एक्टिविटीज़ इस तरह से करनी है, उसे अपनी डेली रूटीन में लाओ और उसके साथ आप अपना पसंदीदा भी कभी कभार खा सकते हो।
एक महीने के बाद आप बीच बीच में ले भी लेना, कोई बात नहीं, परंतु ज़्यादा नहीं कि कहना कि गुरुजी ने बोला कि कितना भी ले लीजिए, ऐसा नहीं। अगर आप कभी कभार लेते हैं तो उससे कोई फ़र्क भी नहीं पड़ता, परंतु जब हम रूटीन रोज़, वैसे भी हमारे आयुर्वेद में भी कहा गया है कि आप रोज़ रोटी भी नहीं ले सकते, उसको बदलो, कभी रोटी लेते हो कभी चावल, रोज़ एक सब्जी लेने से भी रोग हो जाएगा। रोज़ अगर आप एक ही उड़द की दाल ले रहे हैं तो चार पाँच दिन के बाद वही आपको रोक देगी। तो मतलब कि रोज़ हम एक भोजन को भी नहीं ले सकते, बदल बदल के लेना होता है। इसी तरह एक फ्रूट को भी नित्य नहीं ले सकते, उसे भी बदल के लेना होता है। तो कभी कभार तो चल जाएगा।
जी, बहुत बहुत धन्यवाद हमारे साथ जुड़ने के लिए। तो जिस तरह से बात की जाती है योग मिटाए रोग, और इसी को लेकर हम कई सारे रोगों पे चर्चा कर रहे हैं और जिस तरह से हमने आपको पिछले कई हफ्तों से अलग अलग विषयों पे बात करें और आज जिस तरह से हमने फैटी लीवर को लेकर बात की और हमने बताया कि इसका क्या नुकसान रहता है, क्या कुछ हमें खाना चाहिए और क्या कुछ हमें अपनी ज़िंदगी से छोड़ना चाहिए। तो उसके साथ साथ हमें योग को अपनी ज़िंदगी में लाते रहना चाहिए और डेली रूटीन में इसका प्रयोग करना चाहिए। तो अगले हफ्ते नए विषय पे बात करेंगे, तब तक के लिए आप देखते रहिए Young Bites. Video journalist Abhishek Badu के साथ मैं पूजा ठाकुर, Young Bites जम्मू।